इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि सौरिख में हम स्टार्ट कर रहे हैं अभी ऋषिभूमि चौराहे से लेकर के सकरावा तिराहे तक आपको दिखाने का प्रयास करेंगे कि जो लाइटें लगी हुई हैं रोड के साइड में, जिनसे जन सौरिख की जनता को रोशनी मिलती है, क्या वह पूर्णतया तरीके से रोशनी दे पा रही हैं या नहीं दे पा रही हैं? और किस प्रकार से लाइटें, ये देख लीजिए, थोड़ी बहुत लाइटें जल रही हैं, जैसे ये भी लाइट जल रही है, आगे ये भी देख देखिए जल रही है। अगर जो चीज़ पर्टिकुलर तरीके से जल रही है मैं उस पर कोई टिप्पणी नहीं करूँगा, लेकिन अगर कोई लाइट बंद हो गई है तो उसके उसका सुधार क्यों नहीं किया गया और उसको सही क्यों नहीं करवाया गया? मेरा सवाल सिर्फ इतना है कि सौरिख की जनता, जैसे कि ये लाइट देखिए आप बंद है, और आगे की भी एक ये खंभा है, ये भी बंद है, और इस समय हम पहुंच चुके हैं ठीक बाज़ार के सामने, और वहां पर जल रही है एक लाइट, एक ये देखिए ये भी बंद है। ये सकरावा रोड ही चल रहा है पूरा, और क्योंकि सौरिख की नगर की जनता ने वोट दिया है और सौरिख नगर की जनता ने ये है, ये ठीक बाज़ार के सामने है, तो सौरिख नगर की जनता ने जो है कि वोट दिया है और उनके खून पसीने का टैक्स का पैसा लगा है इन लाइटों में, जो कि ये सौरिख को रोशनी प्रदान करने का काम करती है। अब इन पैसों को जब लगाया गया है, जब ये इतना खर्चा हुआ है, तो आखिर ये रोशनी क्यों नहीं दे पा रही हैं? सबसे बड़ा सवाल है। ये सारे सारी लाइटें बंद है सकरावा रोड पे, ज़्यादातर लाइटें आपको बंद दिखेंगी। आखिर ये क्यों बंद हैं? लाइट आने के बावजूद भी नहीं जल रही हैं, तो आखिर ऐसी क्या वजह है? और इनको अगर सही सही दुरुस्त क्यों नहीं करवाया गया? सही भी तो करवा करवा सकते हैं, अगर कोई लाइट ख़राब हो जाए तो उसको सही करवाने के लिए भी पैसा मिलता है। तो आप देख सकते हैं, आपको हम ऑन द कैमरा दिखा रहे हैं, क्योंकि ये देखिए ये भी लाइट बंद है। अभी हम सकरावा जो है तिराहे पर पहुंचने ही वाले हैं, और सकरावा तिराहे पे जो हाई मार्क्स लगी है, जो बड़ी लाइट थोड़ी हाई मार्क्स है, वो लाइट भी नहीं जल रही है। दिखाने का प्रयास करते हैं। ये देखिए आप सामने, ये देखिए आप, देखिए इसको जूम कीजिए, ज़रा जूम कीजिए, ये देखिए आप, ये लाइट भी नहीं जल रही है, तो उजाला कैसे होगा? कमेंट में बताएं।